नमस्कार। सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं hastrekha का ये अंक अपनी ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। मेरे सामने एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। जैसा मैंने कहा hastrekha शास्त्र, तो hastrekha में केवल हाथ की लकीरों का विवेचन ही नहीं किया जाता है, बल्कि ग्रहों की स्थिति भी देखी जाती है, व्यक्ति के इष्ट को भी देखा जाता है और कहीं ना कहीं उसके जो सवालात होते हैं, जो प्रश्न होते हैं, उनको भी देखा जाता है और पूरा विश्लेषण करके आपको दिया जाता है। और उसमें जो उपाय निकलते हैं वो क्रियाओं के माध्यम से और आपके पंच तत्वों को पूरी तरह से एकजुटता लाने के लिए जो आपके लिए काम करें उस प्रकार की जो है, चाहे स्नान की क्रिया हो, चाहे दिव्य योग ध्यान क्रिया हो, चाहे दिव्य सूर्य क्रिया हो या अन्य प्रकार की जो क्रियाएँ आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं वो दी जाती हैं। यहाँ पे जैसे ही हम हाथ डालते हैं बहुत कुछ दिखाई दे रहा है, नज़र डालते हैं तो हाथ में, लेकिन सबसे पहले अगर देखेंगे तो आपकी जो मस्तिष्क की लकीर है ये बहुत सुंदर स्थिति में है यहाँ पे। तो बौद्धिक स्तर आपका वास्तव में बहुत अच्छा रहने वाला है और क्रिएटिविटी बहुत अच्छी रहेगी, ठीक है ना। आपको जीवन में छोटी बड़ी यात्राओं का भी लाभ होगा, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। लेकिन वर्तमान में देखें तो चंद्रमा का बहुत ज़्यादा प्रभाव आपके मस्तिष्क की लकीर पे पड़ रही है, तो इस अवस्था में आप प्रायो बहुत ज़्यादा सोचने वाली जातिका हो गई है। ज़्यादातर आप हमेशा कल्पनाओं में डूबी रहती हैं और आपका जो मन है वो भी एकाग्रचित्त कम हो पाता है। लेकिन ये, ये भी इंगित कर रही है कि आने वाले समय में आपको श्रेष्ठ सफलता भी हासिल होगी। हाँ, कल्पना शक्ति आपकी बेहतरीन रहेगी, लेकिन चंद्रमा अगर इसी तरह रहा तो केवल कल्पनाओं में ही जीवित रहने वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा। तो इसलिए यहाँ पे आपको क्या करना है, अपने चंद्रमा को बेहतरीन स्थिति में लाना है। दूसरी चीजें अगर हम देखते हैं यहाँ पे, आप भी आराम से देखिएगा, जीवन में एक बेहतरीन चीज दिखाई दे रही है, सबसे अच्छी चीज दिखाई दे रही है।
आपका जो ये गुरु का पर्वत है ना, उसकी जो उंगली देखेंगे आप, ये पूरी तरह से झुकाव लिए हुए है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। तो जीवन में धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति जो है समर्पण की भावना भी आपकी रहेगी, ठीक है ना। और कहीं ना कहीं एक भावुकता रहेगी, एक दयालु व्यक्तित्व आपका रहेगा, ये भी दिखाई दे रहा है। लेकिन उससे बड़ी बात देखेंगे तो आपकी जो ये रिंग फिंगर है, इससे आपकी जो है ये दोनों बराबर हैं, तो धन और यश की भूख रहेगी। पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है, ये आप बेहतरीन तरीके से जानती हैं और आपका जीवन में मुख्य लक्ष्य भी यही रहेगा, ठीक है ना। ये यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहा है। एक और चीज़ आपकी हथेली में दिख रही है, थोड़ा उसको भी देख लेते हैं, फिर आपका जो है सवाल ले लेते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो ये भाग्य स्थान है, ठीक है ना, ये कर्म स्थान भी है। ये स्थान स्पष्ट तरीके से कहता है कि जिस तरह का हम कर्म करेंगे उसी प्रकार का हमारा भाग्य का निर्माण होगा। मानी हमारे कर्मों पे जो है हमारा हमारा जो भाग्य है वो निर्भर होता है। लेकिन आपका सबसे बड़ा ग्रह मोक्ष का ग्रह, जिसको ज्योतिष में सबसे बड़ा कहते हैं, रिसर्च का ग्रह कहते हैं, मुक्ति का ग्रह कहते हैं, ये ग्रह बताता है कि कहीं ना कहीं आपके जो संचित कर्माज हैं, कलेक्टिव कर्माज हैं, उसके अनुसार भी आपका जीवन चलेगा ही चलेगा, उसी के अनुसार आपको कर्म मिलेंगे। और जिस प्रकार के आपको पूर्व जन्म के कर्मों का हिसाब मिलेगा, उसी प्रकार के इस जन्म में भी कर्म मिलेंगे और उसके अनुसार आप अपने भाग्य का निर्माण कर पाएँगे, ठीक है ना। और इसको आप वैज्ञानिक तरीके से भी समझ सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो ये उंगली यहाँ तक ठीक है, लेकिन इसका कर्व देखो इस तरह से झुकता हुआ दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है आप जीवन में कामयाबी तो हासिल करेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी और कई बार आपको दौड़ा धूपी का काम भी जीवन में करना पड़ेगा। इसका कोई उपाय नहीं है, ये होना ही होना है जीवन में और पूरे जीवन में ये आपका लागू होगा। दूसरी बड़ी बात है, इन दोनों के बीच में आप देखेंगे तो यहाँ पर गैप दिखाई दे रहा है। जब जब आपकी जन्म कुंडली में, जन्म पत्रिका की बात कर रहा हूं मैं, शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तब तब आपका इसको गहरा प्रभाव और लंबा प्रभाव पड़ेगा। इस चीज का क्या पड़ेगा?
ये देखिएगा, कई बार आप जो है दुखी से हो जाएँगे, कई बार सब कुछ होते हुए भी खुशियों में थोड़ा सा कमी दिखाई देगी। एक दो चीज़ों पे और आता हूँ, फिर आपके सवाल ले लेता हूँ जल्दी से। जीवन में एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी आपका रहेगा। लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो ये थोड़ा हड्डी अलग सी, थोड़ा हल्की ज़्यादा दिखाई दे रही है और यहाँ पे देखेंगे तो दो लकीरें दिखाई दे रही है, ठीक है ना। और जहाँ पे ये ज्वाइंट है मस्तिष्क रेखा का और जीवन रेखा का, इसमें एक बड़ा ज्वाइंट भी दिखाई दे रहा है। इसका क्या मतलब है? और करियर और धन की रेखा आपकी जो है चंद्रमा से निकलती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है ना। और यहाँ पे एम का आकार बनता हुआ दिखाई दे रहा है और हृदय की रेखा इन दोनों के बीच में जा रही है, दृष्टिगोचर कर रही है। इस पे शनि का और देवगुरु बृहस्पति का प्रभाव पड़ रहा है, दोनों का बलाबल आ रहा है। तो ये क्या बताती है, एक तो खुद की मेहनत और खुद के परिश्रम से ही आप अपने जीवन काल में बड़ी सफलता की प्राप्ति करेंगे, ठीक है ना, ये निश्चित है। जीवन में ये सोचना बंद करें कि किसी के सहयोग से या किसी की मेहरबानी से मैं अपने जीवन को एक बहुत अच्छे स्तर तक ले जाऊँगा, ये न सोचे। अपने बल पे कुछ करना है ये सोच के आप आगे बढ़े तो आपको जल्दी कामयाबी मिलेगी, बड़ी कामयाबी मिलेगी। दूसरी बात है कि ये स्थान और ये स्थान बताता है कि जो आपका प्रारंभिक दौर है, कम से कम थर्टी फाइव ईयर तक का, पैंतीसवें वर्ष तक का, ठीक है ना, उसमें आपको कई बार थोड़ा हल्के फुल्के संघर्ष का सामना करना पड़ेगा। उसमें से भी बृहस्पति के अभी दो वर्ष बाकी हैं, दो वर्षों तक तो थोड़ा संघर्ष भी है और पैंतीसवें वर्ष तक कभी कभार थोड़ा संघर्ष रहेगा, उतार चढ़ाव रहेगा, कई बार अस्थिरता का सामना भी करना पड़ सकता है। लेकिन पैंतीसवें वर्ष के बाद हम देखें तो आपका जो करियर का मामला है, आपका जो धन का मामला है, उसमें ज़्यादातर अस्थायित्व आना शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। आपका बेस बन जाएगा पूरी तरह से, चिंता से कहीं ना कहीं विमुक्त होने शुरू हो जाएँगे और संघर्ष आपके जीवन से पीछे हट जाएगा या संघर्ष में आप विजय प्राप्त कर लेंगे, ठीक है ना। दूसरी बात है कि शादी होने के बाद भी आपका भाग्योदय दिखाई दे रहा है। मैं कहूँ तो शादी के बाद ही भाग्योदय है।
और आप अगर करियर के मामले में आगे बढ़ें तो आपको जो है अच्छा लाभ मिलने की संभावना यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है। देखिएगा, आपके जीवन का पैंतीसवां वर्ष, आपके जीवन का अड़तीसवां वर्ष, आपके जीवन का इकतालीसवां वर्ष, बयालीसवां वर्ष बेहतरीन है और पैंतालीसवें वर्ष में जो है पूर्ण भाग्योदय है, ठीक है ना। और जो है फिर जीवन का सत्तावनवां वर्ष आपके लिए बेहतरीन स्थिति लेके आएगा। ये यहाँ पे ये भी बता रहा है, देखिएगा थोड़ा सा जीवन में एक प्रेशर के ऊपर आप रहेंगे। आपके ऊपर पारिवारिक जिम्मेवारियां जीवन में बहुत ज़्यादा रहेंगी। आप स्वच्छंद उड़ना तो चाहेंगे, लेकिन कुछ एक जिम्मेवारियां या कुछ एक चीज़ों के कारण एक स्वतंत्र तरह से उड़ नहीं पाएंगे। कभी-कभी हो सकता है अपने ऊपर थोड़ा सा डाउट भी करेंगे कि यार मेरे पास वास्तव में योग्यता है भी कि नहीं है, लेकिन कामयाबी उच्च स्तर की यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है ना। हृदय रेखा देखेंगे तो इन दोनों के बीच में जा रही है, दोनों का इसमें प्रभाव पड़ रहा है। तो ये बता रहा है कि एक तो भावुकता जीवन में रहेगी, दूसरा क्या होगा कि महत्वाकांक्षाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी और आगे चलकर आपकी जो सोच है वो बहुत आगे बढ़ने की रहेगी। गुरु का स्पष्ट प्रभाव पड़ रहा है, इसके बल आने के कारण आपकी इच्छा भी हमेशा एक टॉप लेवल तक पहुंचने की रहेगी। लेकिन देखेंगे वहीं शनि का भी इसमें प्रभाव पड़ रहा है, तो इसके प्रभाव के चलते आप आगे बढ़ने के लिए एन केन प्रकारेण जो भी आपसे हो, हो पाएगा वो आप करेंगे, पीछे नहीं हटेंगे। ये चीज़ भी यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है। अब चलते हैं, बहुत समय हो गया है, आपके सवाल ले लेते हैं। पहला सवाल शायद आप ये पूछना चाहते हैं, मेरे को ज़्यादा समझ में नहीं आई कि मेरे को फैमिली का प्यार मिलेगा या नहीं मिलेगा, या ये लिखना चाहते हैं आप कभी मिला ही नहीं है, आगे मिलेगा कि नहीं मिलेगा, सार यही है। देखिएगा, ये जो उंगली है ना, इसके नीचे का जो ये भाग है इसको देवगुरु-बृहस्पति का पर्वत कहते हैं, जुपिटर का माउंट, ठीक है। और महिलाओं के जीवन में विवाह की जो संपूर्ण जिम्मेदारी है ना, ये इसी की है, बृहस्पति जी की। जैसे आप महिला हैं तो आपका जो करियर है, आपकी शादी है और आपकी शादीशुदा जिंदगी है, इन तमाम चीज़ों की जो जिम्मेदारी है ये बृहस्पति जी के पास है। बृहस्पति का मतलब होता है कि महिला के जीवन का निर्धारण करने वाला, इसीलिए महिलाओं के जीवन में बृहस्पति का अहम रोल होता है, बड़ी भूमिका पाई जाती है। अब यहाँ पे देखेंगे, अभी दो वर्षों तक यहाँ पे ये क्रूर ग्रह शनि की तरफ दृष्टिगोचर कर रहा है, ठीक है ना। और साधारण अवस्था में आपकी हथेली में बैठे बैठे हुए हैं। ये धन का भी ग्रह है, सौभाग्य का भी ग्रह है, परिवार का भी ग्रह है। इस अवस्था में ये आपके अंदर भी साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देते हुए दिख रहे हैं, लेकिन नैसर्गिक गुण आपके अंदर इसके और भी उभरेंगे तो हंसमुख स्वभाव रहेगा, दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी, आर्थिक पक्ष भी लगभग ठीक ठाक रहेगा, लेकिन यश की प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बना रहेगा, स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व रहेगा। अगर आपको अपने संतान के प्रति चिंता न हो, दाम्पत्य जीवन आपका बेहतरीन रहे, परिवार का बहुत अच्छा जो है आपको जो है प्यार मिले, आपका करियर चरम सीमा पे रहे, धन की कभी कमी न हो और इष्ट कृपा मिलती रहे, और जीवन में जो स्वास्थ्य है, आरोग्य है और तंदुरुस्ती है, ये सब चीज़ें ठीक रहें, तो इसके लिए आपको अपने बृहस्पति को पुष्ट करना है। अभी दो वर्षों तक आपका बृहस्पति बहुत अच्छा नहीं है, जिसके कारण आपके मन में ये विचार आ रहे हैं और कहीं ना कहीं विचार भी ठीक आ रहे हैं, लेकिन बृहस्पति के ठीक होने के बाद आपको इष्ट कृपा भी मिलेगी, करियर में आप उछाल भी लाएंगे, धन की स्थिति भी आपकी बेहतरीन होंगी, बच्चों की तरफ से भी आपको खुशियों का माहौल मिलेगा और जो हस्बैंड है उनका भी बेहतरीन प्यार मिलेगा। दाम्पत्य जीवन का चरम सुख का आप भोग कर पाएंगी, ठीक है ना। जीवन में शुभता, भगवान का आशीर्वाद अगर प्राप्त करना है तो बृहस्पति को ठीक करें। और बृहस्पति को ठीक करने के लिए मैं कुछ क्रियाएं दे रहा हूं, कुछ उपाय दे रहा हूं, इनको विधिवत तरीके से तीन से चार महीने तक लगातार करें, मन से करें, अनुशासन में रहकर करें, तो बहुत अच्छा लाभ आपको होगा, आपका बृहस्पति बेहतरीन होगा, तो समझो सब कुछ ठीक हो गया, ठीक है ना। अब दूसरा आप जो है लिख रहे हैं, जॉब कब तक हो सकता है, किस फील्ड में जल्दी हो जाएगा। देखिएगा आपका जो है यहाँ पे देखूं तो चंद्रमा भी बेहतरीन नहीं है, सूर्य भी यहाँ पे बेहतरीन नहीं है और बृहस्पति भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा बेहतरीन अवस्था में नहीं है। और जो करियर का मामला है, महिलाओं के जीवन में बृहस्पति की अहम भूमिका है। आपको किसी चीज़ में जो है विस्तार मिलना है, उसका फैलाव मिलना है, वो सूर्य देखता है।
आपने जो पढ़ा लिखा है उसको मार्केट में आप उतार पाते हैं कि नहीं उतार पाते हैं, वो आपका चंद्रमा देखते हैं। और अभी दो सालों तक तो ये कहीं ना कहीं बहुत अच्छी ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं। तो दो सालों तक जो है थोड़ा सा आप जो है एक अच्छी नौकरी के लिए ग्रहों की स्थिति को ठीक करें, तब जाके आपको एक बेहतरीन जॉब मिल पाएगा। किस फील्ड में अगर मैं अभी बात करूं तो अभी तो केवल शुक्र ही आपका बेहतरीन है, लेकिन नौकरी के लिए आपके लिए ये दोनों ठीक होने चाहिए। तो अगर बृहस्पति ठीक हो जाता है तो शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, कानून का क्षेत्र है और कुछ मामलों में राजनीति का क्षेत्र है, इसमें आप कोशिश करिएगा तो आपको लाभ होगा। दो वर्षों से पहले की अगर हम बात करें तो शुक्र से संबंधित रेडीमेड कपड़ों का कारोबार में चले जाते हैं, सेल्स में, ब्यूटी पार्लर का, बस ब्यूटी पार्लर है, ब्यूटी इंडस्ट्री का कोई काम है उसमें जा सकते हैं, लग्जरियस लग्जीरियस जो आइटम है उनके सेल में आप जा सकते हैं, तो आपको जल्दी जो है जॉब मिलेगी। अगर बड़ी लेवल की चाहिए, अच्छी लेवल की चाहिए तो बृहस्पति को पुष्ट करें, उसके बाद जॉब मिलेगी। मेरे पास जीवन में इनकम कैसा रहेगा? देखिएगा, आपकी जो रेखा है ये इस प्रकार से जा रही है और यहाँ पे एकाएक किस पे मिल रही है? हृदय की लकीर पे मिल रही है। एक बात का ध्यान रखें, इस प्रश्न से पहले मैं कह रहा हूं, जल्दबाजी से बचें, उतावलेपन से बचें और भावनाओं के वशीभूत होकर कोई बड़ा निर्णय न लें, नहीं तो आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार सकते हैं और स्वयं की डेवलपमेंट को, स्वयं की प्रोग्रेस को बाधित कर सकते हैं और फिर उस प्रोग्रेस को पाना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। दो स्थितियां यहाँ पे बन रही है इनकम के मामले में। एक तो शादी के बाद कहीं ना कहीं आपके भाग्य में परिवर्तन हो रहा है, उसके बाद आपका जो करियर का मामला है, जो धन का मामला है, धीरे धीरे बेहतरीन अवस्था में हो रहा है। लेकिन जो बहुत अच्छी स्थिति यहाँ पे दिखाई दे रही है, पैंतीसवें वर्ष से जो है आपके जीवन में धन और करियर के मामले में समरूपता आ रही है। पैंतालीसवें वर्ष में पूर्ण भाग्योदय दिखाई दे रहा है। निश्चित ही इनकम का जो सोर्स है वो बेहतरीन रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। मेरा बच्चा के लाइफ कैसा रहेगा? देखिए बच्चों के लाइफ कैसा रहेगा ये उनकी हथेली से पता चलेगा, ठीक है ना। लेकिन आपका बृहस्पति अगर ठीक रहेगा, आप बृहस्पति को ठीक कर सकते हैं, तो जैसा आपका शुक्र है उस हिसाब से मैं देखता हूं तो ऐसी स्थिति आ रही है कि जिससे मन प्रसन्न रहे, खुशनुमा माहौल बना रहे, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं रहेगी। हाँ देखिएगा, बृहस्पति अगर ऐसा ही रहा तो दाम्पत्य जीवन का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में कहीं ना कहीं परिस्थितियाँ खड़ी होंगी। संतान को लेके जीवन में चिंताएँ रहेंगी, ठीक है ना। आपके पास जो योग्यता है, जो क्वालिटी है, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए या तो प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाएगा, या प्लेटफॉर्म मिल भी गया तो आप उस प्लेटफॉर्म को सही से यूज नहीं कर पाएँगे। काम धंधे के मामले में ये व्यक्ति को बहुत ज़्यादा परेशान करता है, ठीक है ना। पूजा पाठ व्यक्ति ऐसे में बहुत ज़्यादा करता है, लेकिन इष्ट कृपा नहीं मिलता है। और ख़ास करके घर के जो बुजुर्ग हैं उनसे संबंध व्यक्ति के बिगड़ते हैं। जैसे शादी होगी तो सास ससुर से बन नहीं पाती है ऐसे में, या बुजुर्गों की वजह से भी व्यक्ति को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो अपने बृहस्पति को ठीक करें तो चीज़ें सुधरेंगी। पांचवा, मुझे ससुराल में सास ससुर हस्बैंड देवर सब मानेंगे या नहीं? बृहस्पति अगर आपका ठीक हो गया तो आपके व्यवहार में भी मधुरता आएगी, उनके दृष्टिकोण में भी जो है आपके लिए बहुत अच्छा प्यार और वात्सल्य रहेगा, जिससे चीज़ें बेहतरीन रहेंगी। तो बृहस्पति को ठीक करें। छठवां, मेरे हस्बैंड का लाइफ इनकम आगे कैसा रहेगा ये उनकी हथेली से पता चलेगा, ठीक है ना। लेकिन आपका अगर बृहस्पति ठीक हो जाता है तो आपको सुख और संपत्ति दोनों चीज़ें मिलेंगी। मेरी शादीशुदा जीवन सही रहेगा या नहीं? ऊपरी दृष्टि से हम देखें तो बेहतरीन जो है आप लोग अपने दाम्पत्य जीवन को लीड करेंगे और उत्तम रहेगा आपका दाम्पत्य जीवन। हाँ, इष्ट कृपा पाने के लिए, जीवन में मधुरता पाने के लिए बृहस्पति को आप बेहतरीन करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। यहाँ पे मांगलिक वगैरह आप नहीं दिख रही हैं तो इसकी चिंता मत करें। आंशिक तो है, लेकिन आंशिक होने से शादी हो जाती है और वो आंशिक केवल जो है पच्चीसवें वर्ष तक जो है अपना प्रभाव रखता है, उसके बाद उसका प्रभाव खत्म हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखें तो यश पाने की इच्छा बहुत ज़्यादा रहेगी, अपने जीवन में सम्मान पाने की इच्छा रहेगी। यहाँ पे देखें तो धन कमाने की ललक भी बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी कमी बनी रहेगी। इस कमी को दूर करने के लिए, इसमें बेहतरी पाने के लिए यहाँ तक अपना नाखून बढ़ाए रखें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, बहुत मधुरता आपके जीवन में इससे रहेगी। हमने दो लकीरों की बात कर ली है, ठीक है ना। अब तीसरी देखेंगे तो आपकी जीवन की लकीर पूरी गोल घेरा बना आ रही है और यहाँ पे कहीं ना कहीं जो है मणिबंध प्रदेश को संपर्क कर रही है।
जन्म स्थान से दूर आपको ज़्यादा कामयाबी मिलेगी। जन्म स्थान में रहकर उतनी बड़ी कामयाबी नहीं दिखाई दे रही है, ठीक है ना। घूमने फिरने की भी आगे चलकर बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगी और ये शौक आपका कहीं ना कहीं पूरा भी होगा, जिससे मन प्रसन्न रहेगा और जीवन में खुशनुमा माहौल बना रहेगा और परिवार के प्रति बहुत ज़्यादा केयर करने वाले रहेंगी। और एक बात तो मैं कह दूं, अभी चाहे कैसी भी स्थिति हो, लेकिन आगे चलकर आपका भाग्य में बड़ा परिवर्तन हो रहा है। और देखिएगा दोनों चीज़ें हैं, आपके भाग्य से आपके हस्बैंड के भाग्य को बड़े पावर मिलने जा रही है, जिससे आपके जीवन में मधुरता तो आएगी ही, दोनों का भाग्य प्रबल हो जाएगा, सौभाग्य में वृद्धि होगी। तीसरी चीज है कि आपको भी अपने हस्बैंड के भाग्य से बहुत कुछ मिलने वाला है। तो दोनों का जो रेखाओं का कम्बिनेशन है वो बहुत अच्छा है और उन्नति की स्थिति में दिखाई दे रहा है। अभी थोड़ा सा अगर मैं एक चीज देखूं आपकी हथेली में, तो सूर्य पर्वत में देखेंगे तो यहाँ से निकल करके रेखा इधर जा रही है, फिर एक इधर को जा रही है, तो ये थोड़ा सूर्य का दोष दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि अभी आप अपने जीवन काल में लगातार उलझी हुई हैं। सम्मान तो आता है लेकिन परेशानियां भी साथ-साथ में आती हैं। कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि मानो आपकी परेशानियां जैसे ख़त्म ही नहीं हो रही है, आपका तनाव जैसे ख़त्म ही नहीं हो रहा है, आप परेशानियों से मुक्ति नहीं ले पा रहे हैं। ये यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो सूर्य के दोष को ठीक करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे कैसे करेंगे, मैं आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ। आप उस दिव्य सूर्य क्रिया को तीन से चार महीने तक कंटिन्यू करें, विधिवत तरीके से करें, समय का ध्यान रखें, विधि का ध्यान रखें, तो निश्चित तौर पे सूर्य आपका प्रबल होगा और इसका आपको लाभ होगा। इस रेखा के बारे में भी मैंने वैसे बता दिया है। अब यहाँ पे देखेंगे तो एक एम की आकृति भी यहाँ पे बन रखी है। इसका मतलब है कि जो आपके इष्ट ग्रह हैं वो देवगुरु-बृहस्पति हैं और जो आपके इष्ट देव हैं वो भगवान शंकर हैं और आपकी जो अधिष्ठात्री देवी हैं वो माँ पार्वती हैं। जितनी ज़्यादा शरणागति जाएंगे जीवन में उतनी दिव्यता और उतनी ही आपको भव्यता की यहाँ पे प्राप्ति होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो आपको थोड़ा सा जो है अपनी इष्ट की शरणागति जाना है। यहाँ पे देखेंगे आप तो एक त्रिकोण बना हुआ है। पैंतीसवें वर्ष से धन के मामले में आप बहुत ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाले हैं। यहाँ पे देखेंगे तो एक मस जो है मंगल की लकीर भी बनी हुई है। इसका मतलब है कि दूसरों का सहयोग भी आने वाले समय में बहुत अच्छा मिलेगा। जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर रहेगी। आप ये अनुभव भी करेंगी। आप में बहुत अच्छी प्रतिभा और तीव्र बुद्धि का डेवलपमेंट हो रहा है, उसका आपको आने वाले समय में लाभ मिलेगा। सोचने और समझने की ताकत में बढ़ोतरी होगी और ऐसा व्यक्तित्व भी उभर कर आएगा कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे और आगे चलकर आपका व्यक्तित्व इस मंगल की लकीर की वजह से अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहेगा और जीवन में कहीं ना कहीं मधुरता आएगी। ठीक है ना? दो सालों तक आपको थोड़ा सा जैसे ये है तो अपने स्वास्थ्य का, अपने आरोग्य का और अपने तंदुरुस्ती का भी ध्यान रखना है। ठीक है ना? विशेषकर तनाव की स्थिति नहीं पालनी है। मैं आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ और बृहस्पति का और स्नान का एक बेहतरीन उपाय दे रहा हूँ, जरूर करें, आपको बड़े लाभ इसमें होंगे। ठीक है ना? बाकी अपनी जो है खासकर बुजुर्गों से अपने संबंध न बिगड़े, इस पे विशेषकर आपने ध्यान रखना है। ठीक है ना? और पैंतीसवें वर्ष तक थोड़ा सा कई बार उतार चढ़ाव, कई बार संघर्ष, कई बार अस्थिरता का सामना करना पड़ सकता है, तो डगमगाना नहीं है। ठीक है ना? इस चीज़ का आप ध्यान रखें। शुक्र का पर्वत देखें, आपको बहुत अच्छा है, शुक्र अच्छा प्रभाव दे रहा है, ये मैरिटल लाइफ का मालिक भी है, तो आपका दाम्पत्य जीवन में मधुरता लाने की कोशिश करेगा। यहाँ पे देखेंगे निम्न मंगल और उच्च मंगल। निम्न मंगल थोड़ा कंफ्यूजन है, उलझन है और दुविधा दे रहा है और जो निर्णय लेने की ताकत है उसको थोड़ा छीण कर रहा है। सही से डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं किस तरफ जाना चाहिए और वास्तव में करना क्या चाहिए। तो दिव्य सूर्य क्रिया में मंगल का उपाय दे रहा हूं, जरूर करें। ये स्थान आपको बहुत अच्छा पराक्रम रखेगा और एनर्जेटिक स्वभाव रखेगा, तो लाभ होगा। इसके बारे में तो मैंने बता दिया है। शनि की स्थिति देखें, शनि की स्थिति बहुत अच्छी है, इसका लाभ मिलेगा। ये थोड़ा दोष से युक्त है तो थोड़ा सा इसको ठीक करें। यहाँ पे देखेंगे तो हरी सब्जी है, हरे फल हैं, हरी दालें हैं, खाने की कोशिश करें तो आपको ज़्यादा लाभ होगा। चंद्रमा की स्थिति अगर हम देखेंगे तो अभी कम से कम 18 महीने तक ये थोड़ा सा ऊर्जा सही से प्रोवाइड नहीं कर रहा है, तो थोड़ा सा आपका मन कई बार गड़बड़ रह सकता है, मानसिक परेशानी ये दे सकता है, कई बार बहुत ज़्यादा भावुकता दे सकता है, यहाँ तक कि बात बात पर आंख से आंसू बह जाएंगे या इमोशनली आपको थोड़ा ये परेशान कर सकता है। कई बार इसकी वजह से मन अच्छा नहीं रहेगा, मन भटक सकता है, मन व्याकुल हो सकता है, एकाग्रता की कमी आ सकती है। और मन से सीधा जुड़ा हुआ होता है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम। अगर मन बहुत ज़्यादा अगर ख़राब होने लगे तो अपने पेट का थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। और ऐसे में माँ के साथ या तो मतभेदता उभर सकती है, या माँ के स्वास्थ्य को लेके थोड़ी सी चिंताएं बढ़ सकती हैं, या तो माँ से थोड़ा सा दूर रह सकते हैं। ये स्थितियाँ थोड़ा दिखाई दे रही है। और नींद आने में थोड़ी सी दिक्कतें ना हो तो इसलिए छोटा सा एक चंद्रमा का भी उपाय दे रहा हूँ, जरूर करें। आगे अगर हम देखें तो आने वाला जीवन आपका बहुत शानदार है, बहुत अच्छा है। अभी थोड़ी सी दिक्कतें हल्की फुल्की नॉर्मल वाली दिखाई दे रही है, तो इसको आप वैसे भी झेल सकते हैं। जीवन में एक्यूरेट स्थिति में आने के लिए मैं आपको कुछ चीज़ें दे रहा हूँ, एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया और एक बृहस्पति का उपाय दे रहा हूँ। स्नान इत्यादि विधि सारे कुछ इसको जरूर करें, आपको लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।